इस कहानी की शुरुआत में हम कोडी नाम के एक Penguin को देखते हैं जिसका इंटरव्यू लिया जा रहा था, क्योंकि कोडी Antarctica का सबसे बेहतरीन सर्फर था। कोडी इंटरव्यू में बताता है कि सर्फिंग की शुरुआत तो तभी हो गई थी जब समुद्र में पहली बार लहर उठी, लेकिन उस समय तक किसी को सर्फिंग का असली मतलब नहीं पता था और वो लकड़ियों के टुकड़ों से सर्फिंग किया करते थे और बार बार फेल होते थे क्योंकि उनके पास अच्छे सर्फिंग बोर्ड नहीं थे। पेंगुइन्स को सर्फिंग करने का असली मतलब बिग जी ने सिखाया, जो एक बहुत बड़ा सर्फर था और उसने बहुत सारे कंपटीशन को जीता था। बिग जी एक बार Antarctica भी आए थे जहां पर कोडी रहता है। बिग जी ने कोडी को अपना विनिंग नेकलेस दिया और उसने कहा कि बच्चे तुम कभी भी हार नहीं मानना। इसके बाद बिग जी को वहां मौजूद सारे Penguin घेर कर उनके सवाल पूछने लगे, क्योंकि वो सभी बिग जी से बहुत प्यार करते थे। बिग जी को देखकर कोडी ने भी बिग जी की तरह एक बेहतरीन सर्फर बनने का फैसला किया और तभी से वो लगातार मेहनत कर रहा है और शिवरपुल जहां वो रहता है वहां का सबसे बेहतरीन सर्फर है। कोडी मछलियां इकट्ठा करने में अपने पेरेंट्स की मदद भी करता है, लेकिन मछलियां इकट्ठा करना उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। कोडी सर्फिंग के लिए बर्फ से बनी सर्फिंग बोर्ड का यूज करता है क्योंकि Antarctica में पेड़ पौधों का नामो निशान नहीं था। इसके बाद कोडी की मोम से कोडी के बारे में पूछा जाता है, जिस पर कोडी की मोम बताती है कि कोडी जब पैदा हुआ तो काफी ज्यादा छोटा और कमजोर था, लेकिन वही कोडी का बड़ा भाई ग्लेन एक बड़ा और पावरफुल Penguin था जो अपनी ताकत का फायदा उठाकर हर समय कोडी को परेशान किया करता था। अब ग्लेन से जब कोडी के बारे में पूछा जाता है तो ग्लेन बताता है कि कोडी एक बेपरवाह Penguin है जो अपनी जिम्मेदारियों से दूर भागता है और हर समय पानी के अंदर सर्फिंग करता रहता है। कोडी की मॉम बताती है कि कोडी के पिता उसके पैदा होने से पहले ही एक शार्क अटैक में मारे गए थे और जब कोडी से इसके बारे में पूछा जाता है तो कोडी बोलता है कि उसे इसका कोई भी दुख नहीं है क्योंकि वो शिवरपुल में अकेला नहीं है जिसके डेड शार्क अटैक में मारे गए थे। अब कोडी से जब उसके सपने के बारे में पूछा जाता है तो कोडी बताता है कि वो किसी भी तरह यहाँ से बाहर निकलना चाहता है और दुनिया को अपनी सर्फिंग का टैलेंट दिखाना चाहता है। कोडी की ऐसी बातें सुनकर उसका बड़ा भाई ग्लेन और उसकी मॉम उस पर बहुत गुस्सा होती है क्योंकि कोडी हमेशा से जिम्मेदारियों से दूर भागता रहा है। अगले सीन में हम सर्फिंग कंपटीशन के ऑर्गेनाइजर रेगी को देखते हैं जो न्यूज चैनल वालों को बताता है कि मैं सपनों को खोजने वाला हूं और सर्फर्स को कुछ बनने का मौका देना चाहता हूं। रेगी नहीं दुनिया के सबसे बड़े सर्फर बिग जी को कंपटीशन गेम में लेकर आया था और जब एक कंपटीशन के दौरान बिग जी की डेथ हो गई तो इसे रेगी बहुत दुखी हुआ, जिससे वो आज तक नहीं उभर पाया था। लेकिन ये सब तो सिर्फ कैमरे में दिखाने के लिए था, वास्तव में रेगी को बिग जी की मौत से कोई फर्क नहीं पड़ता। और जब न्यूज एंकर रेगी से बिग जी के बारे में और बात करने के लिए बोलता है तो रेगी इस पर गुस्सा हो जाता है और इंटरव्यू बंद करना पड़ता है। अगले सीन में हम Pen Gu Island को देखते हैं जहां पर बिग जी की याद में एक बिग जी मेमोरियल बनाया गया था और हर साल एक सर्फिंग कंपटीशन किया जाता था।
जिसमें सभी सर्फर हिस्सा लेते थे। इसके बाद हम टैंक को देखते हैं, जो एक बहुत बड़ा सर्फर और बिग जी का कॉम्पिटिटर था। टैंक एक बेहतरीन सर्फर तो था, लेकिन वो किसी की हेल्प नहीं करता था और सर्फिंग प्रैक्टिस कर रहे छोटे पेंगुइन्स को सर्फिंग बोर्ड से नीचे गिराकर आगे निकल जाता था। इसके बाद हम माइक को देखते हैं, जो दुनिया के अलग अलग हिस्सों में जाकर कंपटीशन के लिए टैलेंटेड सर्फर को ढूंढता था। अब पीटर सर्फर को ढूंढते हुए एक बड़ी सी वेल पर बैठकर Antarctica के शेयर पुल में आ जाता है, जहाँ पर वो Penguin से पूछता है कि क्या यहाँ पर कोई ऐसा है जो सर्फिंग करता है। ये सुनकर Penguin माइक को कोडी के बारे में बताते हैं, क्योंकि शिवर पुल में सिर्फ़ कोडी ऐसा था जो सर्फिंग करता था। पीटर को देखकर कोडी बहुत खुश होता है, क्योंकि अब फाइनली उसका सपना पूरा होने जा रहा था और वो पीटर को अपना सर्फिंग स्किल दिखाने के लिए अपना स्केट बोर्ड लेकर समुद्र के किनारे पर आ जाता है। लेकिन समुद्र में लहर न होने की वजह से वो माइक को अपना टैलेंट नहीं दिखा पाता और माइक इरिटेट होकर जायंट वेल पर बैठकर वापस जाने लगता है। कोडी इतना आसानी से हार नहीं मानने वाला था और जायंट वेल का पीछा करने लगता है। इस दौरान उसे बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और एक बार तो वो वेल के हमले से दूर जाकर गिरता है, जिससे सभी को लगता है कि कोडी मारा गया, लेकिन वो अभी भी ज़िंदा था और आखिरकार वेल पर माइक के पास आने में कामयाब हो जाता है। कोडी के इस डेडिकेशन को देखते हुए माइक कोडी को अपने साथ ले जाने के लिए राज़ी हो जाता है, जिससे कोडी बहुत खुश होता है। वेल पर कोडी को जोए नाम का एक चिकन मिलता है और जल्दी वो दोनों एक अच्छे दोस्त बन जाते हैं। इसके बाद वो सभी Pen Gu Island पर आ जाते हैं, जहाँ पर वो खूब मस्ती करते हैं। Pen Gu Island पर कोडी को लानी नाम की एक लाइफ गार्ड दिखाई देती है और पहली नज़र में ही कोडी को लानी से प्यार हो जाता है। लानी बीच के किनारे पर डूब रही एक बेबी Penguin को बचाती है और जब कोडी के फ्रेंड जोए को पता चलता है कि कोडी का दिल लानी पर आ गया है तो वो कोडी को खींचकर लानी के पास ले जाता है और उसे लानी को अपने दिल की बात बताने के लिए कहता है, लेकिन कोडी लानी को अपने दिल की बात नहीं बता पाता और जोए को लेकर वहाँ से जाने लगता है। लेकिन जोए जाते जाते लानी को बता देता है कि कोडी उससे प्यार करता है। लानी इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती क्योंकि इस समय अपने काम पर फोकस करना चाहती थी। अब कोडी जब बिग जी के आइकॉनिक सर्फिंग बोर्ड को देखता है तो बहुत खुश होता है कि तभी उसे टैंक दिखाई देता है जो बिग जी के आइकॉनिक स्केट बोर्ड पर पत्थर मार रहा था। कोडी जब ये देखता है तो बहुत गुस्सा होता है और टैंक को मारने लगता है, लेकिन टैंक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था, इसीलिए उसे कोडी के मार से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और वो कोडी के गले में बिग जी का लॉकेट देखकर उसका मज़ाक उड़ाते हुए कहता है कि बिग जी एक लूजर था। कोडी ये सुनकर बहुत गुस्सा होता है और सभी के सामने टैंक को सर्फिंग के लिए चैलेंज कर देता है। ये सुनकर सभी हैरान थे क्योंकि टैंक एक बहुत बड़ा सर्फर था और वहीं कोडी अभी एक बच्चा था।
इसके बाद सभी लोगों के सामने एक बड़ी सी लहर के ऊपर सर्फिंग के लिए कोडी और टैंक समुद्र में उतर जाते हैं, लेकिन सर्फिंग के दौरान कोडी अपना बैलेंस खो देता है और स्केट बोर्ड से नीचे गिरकर समुद्र में डूबने लगता है और टैंक एक कंपटीशन बड़ी आसानी से जीत जाता है। कोडी को समुद्र में डूबता देखकर लानी कोडी को डूबने से बचा लेती है और किनारे पर ले आती है। जो है कोडी का यह हालत देखकर बहुत दुखी था। अब कोडी होश में तो आ जाता है, लेकिन अगले पल वापस से बेहोश हो जाता है। कोडी की हालत बिगड़ता देखकर लानी उसे अपने साथ जंगल में अपने अंकल के पास ले आती है, जो इस समय सो रहे थे। लानी अपने अंकल से कोडी का इलाज करने के लिए कहती है और जब लानी के अंकल कोडी की ऐसी हालत देखते हैं तो समझ जाते हैं कि ज़रूर कोडी ने समुद्र में अपना पैर जहरीली मछली के ऊपर रख दिया था, जिसके जहर की वजह से कोडी की ऐसी हालत हुई है। अब लानी के अंकल कोडी के पैर से जहरीली मछली का कांटा निकाल देते हैं, जिससे कोडी अगले पल होश में आ जाता है। इसके बाद लानी के अंकल अपने अजीबोगरीब ट्रीटमेंट की मदद से कोडी को बिल्कुल ठीक कर देते हैं। अब कोडी जब सो जाता है तो लानी वहाँ से जाने लगती है, जिस पर लानी के अंकल उसे अपने लिए खाने के लिए कुछ लाने के लिए कहते हैं। दरअसल लानी के अंकल काफ़ी ज़्यादा आलसी थे और एक ही जगह पर पड़े रहते थे, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा मोटे भी हो गए थे। इसके बाद हम रेगी को देखते हैं, जो कहता है कि कोडी सिर्फ़ एक सर्फर था जो कंपटीशन हार गया। इसके बाद उसके साथ क्या हुआ, इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। रेगी की बात सुनकर माइक गुस्सा होकर वहाँ से जाने लगता है, क्योंकि उसे कोडी की फ़िक्र थी और वो किसी तरह कोडी को ढूंढना चाहता था। रेगी को जाता देखकर माइक उसे मनाने के लिए उसके पीछे जाता है। अगले सीन में हम जोए को देखते हैं जो चारों तरफ़ कोडी को ढूंढ रहा था, लेकिन उसे कहीं भी कोडी नहीं मिलता। वहीं दूसरी तरफ़ कोडी जब होश में आता है तो कोडी को जगाकर अपने साथ जंगल में ले आता है। रास्ते में कोडी जब देखता है कि बिग जी के द्वारा उसको दिया गया नेकलेस उसके गले में नहीं है तो वह बहुत दुखी होता है, क्योंकि बिग जी का नेकलेस उसके लिए बहुत कीमती था। अब लानी के अंकल कोडी से कहते हैं कि इस समय में कौन बिग जी की कई बातों पर ध्यान देता है, तुम सिर्फ़ अपने रास्ते पर आगे बढ़ते रहो। इसके बाद लानी के अंकल कोडी को बीच तक जाने का रास्ता बताकर वापस चले जाते हैं, लेकिन अब कोडी वापस नहीं जाना चाहता था, क्योंकि वो कंपटीशन हार गया था और ऐसे में वो कैसे अपने दोस्तों के सामने जा सकता था। इसके बाद हम लानी के अंकल को देखते हैं जो वापस अपनी गुफा में आ गए थे, जहाँ पर उन्हें कोडी को बिग जी के द्वारा दिया गया नेकलेस मिल जाता है। लानी के अंकल कोडी को उसका नेकलेस लौटाने के लिए उसके पास जाते हैं, जहाँ पर वो देखते हैं कि कोडी अभी भी वहाँ पर बैठा हुआ था। कोडी बिग जी का नेकलेस वापस पाकर बहुत खुश होता है। लानी के अंकल कोडी को समझाते हैं कि वो कंपटीशन के दौरान नेकलेस को अच्छे से बाँध कर रखे, क्योंकि अगर सर्फिंग के दौरान नेकलेस समुद्र में गिर गया तो वापस नहीं मिलेगा।
इस पर कोडी लानी के अंकल को बताता है कि अब वो कॉम्पिटिशन में भाग नहीं ले रहा, क्योंकि वो टेंग के साथ सर्फिंग कॉम्पिटिशन हार गया था, इसीलिए वापस से बीच पर नहीं जाना चाहता। अब लानी के अंकल देखते हैं कि कोडी जिस लकड़ी के ऊपर बैठा था उससे दुनिया की सबसे बेहतरीन स्केट बोर्ड्स बनाई जाती है, इसीलिए वो कोडी से उसके लिए एक स्केट बोर्ड बनाने के लिए कहते हैं। कोडी को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर जंगल में रहने वाले लानी के अंकल एक स्केट बोर्ड कैसे बनाना जानते हैं और वो बना पाएंगे भी या नहीं, लेकिन फिर भी कोडी इसके लिए राजी हो जाता है और वो दोनों मिलकर उस लकड़ी के टुकड़े को वहाँ से ले जाने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ कोडी का दोस्त जो है जंगल में चारों तरफ लगातार कोडी को ढूंढ रहा था। अब कोडी और लानी के अंकल लकड़ी के टुकड़े को ले जाने के दौरान गलती से लकड़ी लुढ़कते हुए जंगल के दूसरे छोर की तरफ जाने लगती है और कोडी लानी के अंकल के साथ मिलकर उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ऐसा नहीं कर पाते और लकड़ी के टुकड़े के साथ ही जंगल के बाहर एक बीच पर आ जाते हैं। बीच पर आकर कोडी काफी ज्यादा खुश था क्योंकि यहाँ पर वो अकेले में सर्फिंग की प्रैक्टिस कर सकता था। बीच पर कोडी को एक झोपड़ी दिखाई देती है और जब कोडी झोपड़ी के पास जाता है तो देखता है कि वहाँ पर बहुत सारे स्केट बोर्ड्स रखे हुए थे। कोडी उन स्केट बोर्ड्स को पहचान जाता है क्योंकि वो स्केट बोर्ड्स किसी और के नहीं बल्कि बिग जी के थे, यानी कि कभी बिग जी उसी झोपड़ी में रहा करते थे। कोडी इसके बारे में लानी के अंकल को बताता है और जब लानी के अंकल झोपड़ी में पड़ी चीजों को देखते हैं तो इमोशनल हो जाते हैं, जैसे कि उनका उस झोपड़ी से कोई गहरा नाता हो। कोडी ये देखकर तुरंत समझ जाता है कि लानी के अंकल कोई और नहीं बल्कि बिग जी है जो अभी भी जिंदा है। कोडी ये जानकर बहुत खुश होता है और अब उसके मन में बहुत सारे सवाल थे कि आखिर वो जिंदा कैसे है और सभी से छुपकर जंगल में क्यों रहते हैं। लेकिन बिग जी कोडी के किसी भी सवाल का जवाब देने से साफ साफ मना कर देते हैं क्योंकि अब वो कुछ समय अकेला रहना चाहते थे। अगले सीन में हम टैंक को देखते हैं जो कंपटीशन के लिए तैयारी कर रहा था। टैंक अपने दोस्तों को कंपटीशन में जीते गए अपने शील्ड भी दिखाता है जिनसे वो बहुत प्यार करता था। इसके बाद हम कोडी को देखते हैं जो बिग जी के स्केट बोर्ड्स की मदद से सर्फिंग करने की प्रैक्टिस कर रहा था। बिग जी जब कोडी को अपने बोर्ड्स के साथ सर्फिंग की प्रैक्टिस करते हुए देखते हैं तो बीच पर ही रहकर उसे सर्फिंग करना सिखाते हैं, लेकिन कोडी को बिग जी की एक भी बात समझ नहीं आती और वो बार बार स्केट बोर्ड से नीचे गिरता है और बिग जी को पानी के अंदर आकर सिखाने के लिए कहता है और अगले पल एक ऊंची लहर के साथ बीच के किनारे पर आ जाता है। इसके बाद बिग जी अपना स्केट बोर्ड लेकर वहां से जाने लगते हैं और कोडी को बताते हैं कि अब मैंने सर्फिंग करना छोड़ दिया है और अगर तुम एक अच्छा सर्फर बनना चाहते हो तो तुम्हारे पास खुद का एक स्केट बोर्ड होना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ टैंक भी कुछ पेंगुइन्स को सर्फिंग करना सिखा रहा था, लेकिन उसके सर्फिंग सिखाने का तरीका बिल्कुल अलग था। जो है लगातार जंगल में अपने दोस्त कोडी को ढूंढ रहा था। अगले सीन में हम बिग जी को देखते हैं जो कोडी को सर्फिंग बोर्ड बनाना सिखा रहे थे और कोडी को समझाते हैं कि तुम्हारी सर्फिंग बोट इस लड़की के अंदर मौजूद है और तुम्हें बस उसे बाहर निकालना है। लेकिन बिग जी के बार बार समझाने के बाद भी कोडी एक अच्छा सर्फिंग बोर्ड नहीं बना पाता। वहीं दूसरी तरफ़ जंगल में जोए को कुछ जंगली कबीले के पेंगुइन्स किडनैप कर लेते हैं, जो जोए को खाना चाहते थे, लेकिन जोए इस चीज़ को खूब एंजॉय करता है और बड़ी आसानी से पेंगुइन्स के केस से आज़ाद होकर वहाँ से निकल जाता है। इसके बाद हम कोडी को देखते हैं, जिसने फाइनली अपना सर्फिंग बोर्ड बना लिया था, लेकिन बिग जी कोडी के सर्फिंग बोर्ड को देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं थे, क्योंकि कोडी के द्वारा बनाया गया सर्फिंग बोर्ड इतना ज़्यादा कमज़ोर था कि समुद्र में उतारते ही टूट जाता है। अब कोडी दुखी होकर वहाँ से जाने लगता है और लानी से टकरा जाता है। कोडी लानी को बताता है कि उसके अंकल कोई और नहीं, बल्कि द ग्रेट बिग जी है। इस पर लानी कहती है कि उसे बात पहले से ही पता थी और वो कोडी से बहुत खुश थी, क्योंकि वो कई सालों से बिग जी को बीच पर लाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इसमें सफल नहीं हुई थी। सिर्फ़ कुछ ही दिनों में बिग जी को बीच पर ला दिया था। इसके बाद लानी कोडी के साथ जंगल में आ जाती है और वो दोनों साथ में एक गहरी गुफा में सर्फिंग करते हुए खूब मस्ती करते हैं। अब कोडी जब लानी से पूछता है कि बिग जी उसके क्या लगते हैं तो लानी कोडी को बताती है कि बिग जी उसके अंकल है और उनके सिवा इस दुनिया में उसका कोई नहीं है। अब लानी भी कोडी को पसंद करने लगी थी। इसके बाद कोडी एक बार फिर से बिग जी के बताए गए तरीकों से अपने लिए एक सर्फिंग बोर्ड बनाने लगता है ताकि बिग जी के साथ सर्फिंग की प्रैक्टिस करके कंपटीशन को जीत सके। बिग जी भी छुपकर कोडी को सर्फिंग बोर्ड बनाते हुए देख रहा था और वो कोडी को ऐसा करता देखकर काफ़ी खुश था। अब काफ़ी मेहनत करने के बाद कोडी आखिरकार अपने लिए एक सर्फिंग बोर्ड बना लेता है और बिग जी कोडी के सर्फिंग बोर्ड को चेक करता है तो उसे पता चलता है कि कोडी ने एक बेहतरीन सर्फिंग बोर्ड बनाया था। अब कोडी जब बिग जी से उसके सर्फिंग एक्सपीरियंस के बारे में पूछता है तो बिग जी कोडी को बताते हैं कि ये एक ऐसा एक्सपीरियंस है जिसे शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता और जब मैं ऊँची लहरों के बीच होता हूँ तो बाहर आने का बिल्कुल भी मन नहीं करता। वहीं दूसरी तरफ़ रेगी बीच पर तेज़ी से कंपटीशन की तैयारी करवा रहा था, क्योंकि अब कंपटीशन होने में सिर्फ़ एक ही दिन बचा हुआ था, लेकिन कंपटीशन का ऑर्गेनाइजर होने की वजह से रेगी एक भी काम नहीं कर रहा था और सारा काम माइक कर रहा था। इसके बाद हम जोए को देखते हैं, जो अभी भी जंगल में कोडी को ढूंढ रहा था, लेकिन जोए को एक बार फिर से आदिवासी Penguin किडनैप कर लेते हैं। इस बार जोए उन पेंगुइन्स को कुछ खाने को देता है, जिसका टेस्ट बिल्कुल चिकन की तरह था। आदिवासी पेंगुइन्स उसे खाकर बहुत खुश होते हैं और जोए को अपने साथ ले जाते हैं। इसके बाद हम कोडी को देखते हैं, जो सर्फिंग बोर्ड बनने के बाद बिग जी को समुद्र में आकर सर्फिंग सिखाने के लिए कहता है, लेकिन बिग जी ऐसा करने से साफ़ साफ़ मना कर देता है, क्योंकि अब वो सर्फिंग नहीं करना चाहता था और वो कोडी को एक टेस्ट देने के लिए कहता है, जिसके कंप्लीट होने के बाद वो कोडी को सर्फिंग सिखाएगा। कोडी इसके लिए राजी हो जाता है और अब बिग जी कोडी को ट्रेनिंग देना शुरू करते हैं। ट्रेनिंग के दौरान बिग जी कोडी को बहुत सी अजीब चीजें करवाता है और खूब एंजॉय करता है। अब ट्रेनिंग के दौरान कोडी बिग जी को समुद्र में लाकर सुला देता है और अगले पल बिग जी एक बड़ी सी लहर के साथ किनारे पर आ जाते हैं। अब बिग जी कोडी को सर्फिंग सिखाने के लिए राजी हो जाते हैं, जिससे कोडी बहुत खुश होता है और बिग जी से सर्फिंग की ट्रेनिंग लेना शुरू कर देता है। अब लानी भी बिग जी और कोडी को ज्वाइन कर लेती है और वो सभी साथ में सर्फिंग करते हुए खूब एंजॉय करते हैं। एक रात जब कोडी बिग जी और लानी के साथ बीच पर एंजॉय कर रहा होता है तो बिग जी से अगले दिन होने वाले सर्फिंग कंपटीशन में चलकर खुद का सपोर्ट करने के लिए कहता है, लेकिन बिग जी कंपटीशन में जाने से साफ साफ मना कर देते हैं। और जब कोडी बिग जी से इसका कारण पूछता है तो बिग जी कोडी को बताते हैं कि सालों पहले टैंक के साथ सर्फिंग कंपटीशन के समय मैं बहुत खुश था, क्योंकि मुझे पूरा विश्वास था कि मैं इस कंपटीशन को जीत लूंगा, लेकिन सर्फिंग के दौरान टैंक ने मेरे आसपास चक्कर लगाना शुरू कर दिया और वो एक काफी ज्यादा अच्छा सर्फर था। टैंक ने कंपटीशन में मुझे बहुत पीछे छोड़ दिया था और अब उसका जीतना इम्पॉसिबल था, इसलिए मैंने दुनिया के सामने खुद के मरने का नाटक किया, क्योंकि मैं हार कर अपने चाहने वालों के सामने नहीं जा सकता था। कोडी ये सुनकर पूरी तरह से हैरान था, क्योंकि जो बिग जी लोगों को कभी हार न मानने का हौसला देते थे वो खुद टैंक से हार गए थे और सभी से छुप कर रह रहे थे। इसके बाद कोडी बिग जी की दी हुई लॉकेट निकाल कर फेंक देता है और अपनी सर्फिंग बोर्ड लेकर वहाँ से निकल जाता है। जंगल में कोडी को उसका दोस्त जोए भी मिल जाता है, जो अब जंगली कबीले के पेंगुइन्स की भाषा जान गया था। कोडी जोए से मिलकर बहुत खुश होता है और इसके बाद वो दोनों बीच पर आ जाते हैं, जहाँ पर जोरों शोरों से कंपटीशन की तैयारियां चल रही थी। कोडी को देखकर कंपटीशन ऑर्गेनाइजर और बाकी लोग बहुत खुश होते हैं। इसके बाद कंपटीशन का फर्स्ट राउंड शुरू होता है, जिसके दौरान कोडी काफी अच्छा परफॉर्म करता है और इस राउंड को क्वालिफाई कर लेता है। यहाँ पर बिग जी भी आए हुए थे, जो छुपकर कोडी का सर्फिंग कंपटीशन देख रहे थे। फर्स्ट राउंड को क्वालिफाई करके कोडी बहुत खुश था और इसके बाद सेकंड राउंड शुरू होता है, लेकिन इस बार भी कोडी काफी अच्छा परफॉर्म करता है और तीसरे और आखिरी राउंड के लिए सिर्फ तीनों लोग क्वालिफाई करते हैं, जिसमें कोडी, टैंक और जोए भी शामिल थे। जोए को क्वालिफाई करता देखकर सभी हैरान थे, क्योंकि किसी को भी नहीं लग रहा था कि जोए इस कंपटीशन में क्वालिफाई कर सकता है। टैंक जोए और कोडी को देखकर बहुत खुश था, क्योंकि उसे लग रहा था कि इस बार का कंपटीशन वो बड़ी आसानी से जीत लेगा। इसके बाद आखिरी और थर्ड राउंड स्टार्ट होता है, जिसके दौरान जोए का कंपटीशन पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं था।
वो तो सिर्फ सो रहा था, लेकिन वहीं दूसरी तरफ कोडी और टैंक पूरी तरह से फोकस होकर सर्फिंग कर रहे थे, क्योंकि वो किसी भी तरह कंपटीशन जीतना चाहते थे। अब सर्फिंग के दौरान जब एक ऊंची लहर आती है तो जोए भी होश में आ जाता है और सर्फिंग करने लगता है। टैंक जोए के आसपास सर्फिंग करने लगता है ताकि वो जोए को सर्फिंग बोर्ड से नीचे गिराकर ये कंपटीशन जीत सके। कोडी जब ये देखता है तो खुद टैंक को रोकने की कोशिश करता है और जोए को वहाँ से आगे निकल जाने के लिए कहता है। अब जोए तो इस मौके का फायदा उठाकर आगे निकल जाता है, लेकिन टैंक कोडी के साथ लहरों के बीच में ही फंस जाता है। अब एक बड़ी सी लहर के चपेट में आने की वजह से टैंक और कोडी सर्फिंग बोर्ड से नीचे गिर जाते हैं। टैंक को डूबता देखकर लीना जल्दी से उसे बचा लेती है और किनारे पर ले आती है, लेकिन वहाँ कोडी अभी भी चट्टानों के बीच लहरों में फंसा हुआ था। अब कोडी की मदद करने के लिए बिग जी आ जाते हैं, जिन्हें देखकर कोडी बहुत खुश होता है। अब बिग जी किसी तरह बहुत मुश्किल से कोडी को बचा लेते हैं और वहीं दूसरी तरफ कोडी के वापस न आने से कोडी का बेस्ट फ्रेंड जो है बहुत दुखी था और अब वही इस कंपटीशन का विनर भी था। कोडी अपनी जान बचाने के लिए बिग जी को थैंक्स बोलता है और इसके बाद कोडी बिग जी के साथ बीच पर आ जाता है, जहां पर बिग जी को जिंदा देखकर सभी लोग बहुत खुश होते हैं। अब बिग जी भी इस सच्चाई को मान लेते हैं कि वो सर्फिंग और लोगों से छुपकर ज्यादा देर तक नहीं रह सकते, इसीलिए वो पहले की तरह सभी लोगों के साथ मिलकर रहने लगता है और छोटे बच्चों को अपना सर्फिंग स्केट्स देता है, जिससे सभी बहुत खुश होते हैं। और इसी के साथ यह मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। गाइस, अगर आप ऐसी ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप एंड स्क्रीन पर क्लिक करके इन वीडियोस को भी वॉच कर सकते हैं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। Thanks for watching.